Hello everyone, well welcome back to trading with B Arjun. Well जैसा कि आप देख सकते हैं कि अभी मार्केट के अंदर एक यहाँ पर मार्केट थोड़ा सा रिकवरी लेता हुआ दिख रहा है, लिटिल बिट, राइट। एक सपोर्ट जोन है एक्चुअली जहाँ पे प्राइस सपोर्ट लेता दिख रहा है। एंड अगर बात करें BankNifty की, तो BankNifty का सिचुएशन देखें तो सेम वो सपोर्ट ले रहा था, उसने रिसेंटली सपोर्ट को ब्रेक किया हुआ है, right, and still it is weak, right. कुछ लोग बोले हैं कि मार्केट यहाँ से ऊपर जा सकता है, मैं भी जा सकता है, बट ना जाने के चांसेस क्यों ज़्यादा हैं वो मैं आपको बताना चाह रहा हूँ। वेल अगर आप देखें तो टेक्निकली अगर देखो तो वैसे ट्रेंड लाइन को ऑलरेडी जो बहुत बड़े प्रोस्पेक्ट में अगर देखें तो ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आ चुका है, उसको दो बार रिटेस्ट भी कर चुका है, एंड देन स्टिल एक छोटे ट्रेंड लाइन थी उसको भी ब्रेकआउट कर चुका है और उसको भी ब्रेकआउट इवन इसने कर दिया है, राइट। तो यहाँ पे अगर देखें तो टेक्निकली तो BankNifty तो वीक है, तो BankNifty नीचे जाने के लिए रेडी है। अगर अपन बात करें BankNifty के साथ साथ निफ्टी की, तो उसकी भी हम बात करते हैं। तो अगर हम निफ्टी की बात करें तो निफ्टी ने जो है पहली जो ट्रेंड लाइन हमारी बनी थी, अगर हम देखें कहाँ से हमने ट्रेंड लाइन जो बनाई हुई है, ये ट्रेंड लाइन हमने जो बनाई हुई है ये लगभग आपकी, अ, मई वाले, अ, अ, मंथ से लेके अभी तक के करंट के मंथ तक की हमने ट्रेंड लाइन बनाई हुई है। अगर आप इसमें देखेंगे तो उस ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आ चुका था, उसका रिटेस्टिंग भी हो चुका है। एंड रिसेंटली एक और ट्रेंड लाइन जो फॉलो हो रही थी वो जो है हमने बनाई है, अ, ये जून वाले, अ, मंथ से, और वो भी अगर देखें तो उस वाली ट्रेंड लाइन के ऊपर ही मार्केट अभी सपोर्ट लेता दिख रहा है स्टिल, यानी कि हम ये कह सकते हैं यहाँ पे सपोर्ट अगर ये ब्रेक करता है तो यहाँ से नीचे जा सकता है, बट फिर भी इसको ब्रेक करने के चांसेस ज़्यादा है कि नहीं वो हम देखने की कोशिश करते हैं, वो प्रोबेबिलिटी जानने की कोशिश करते हैं। तो इसके लिए हम क्या देखेंगे कि अभी लॉन्ग ट्रेड लेना है कि नहीं लेना है, ये चीज़ हम थोड़ा समझ लेते हैं। शॉर्ट के लिए तो नहीं जाएंगे बट लॉन्ग लॉन्ग के लिए जाना चाहिए कि नहीं वो हम थोड़ा समझ लेते हैं। तो इसके लिए हम सबसे पहले जो बड़े-बड़े कंपोनेंट हैं इसके वो हम जानने की कोशिश करते हैं, जिसमें सबसे पहले आता है HDFC Bank। तो हम अगर HDFC Bank की बात करें तो HDFC Bank अगर हम देखें तो काफ़ी कंप्लीटली वीक है, क्योंकि इसने भी अपनी ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट दिया है, राइट। एक मेजर ट्रेंड लाइन जो थी उसका ब्रेकआउट इसने दिया है, और अभी अगर देखें तो एक डिमांड जोन यहाँ पे क्रिएट कर रहा था, उस डिमांड जोन में भी ये चल रहा है। और अगर हम हार्मोनिक पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो हार्मोनिक पैटर्न के अकॉर्डिंग अभी ये जो है ब्रेक करके ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट 1500 के लेवल तक इसको आना है, राइट। तो यहाँ से अभी ये थोड़ा और टूट सकता है, यानी कि कमज़ोर है अगर देखा जाए तो डिमांड जोन में, हालांकि ऐसा कह सकते हैं। तो यहाँ पे एक सपोर्ट का भी काम कर सकता है, ब्रेक किया तो फिर अगर ये एक, ये भी एक, आ, एक साइन है कि वो BankNifty को नीचे लेके जाए, राइट। दूसरे अगर इसकी कंपोनेंट की बात करें तो जो हमारा मिलता है जिसका नाम है हमारा, आ, रिलायंस, निफ्टी के पॉइंट ऑफ व्यू से बात करें तो अगर रिलायंस की बात करते हैं तो रिलायंस अगर आप देखोगे तो रिलायंस स्टिल रिलायंस भी वीक है, रिलायंस ने भी अपनी एक ऊपर के लिए आ गया है। बट अगर हम बात करें, अ, जो उसके लॉन्ग व्यू की तो वो कहीं ना कहीं वीक है, तो वो भी नीचे के लिए आ सकता है। जो हमारा लेवल है जिसकी हम वेट कर रहे हैं नीचे जहाँ पे आए, एटलीस्ट एटलीस्ट ये जो है, अ, 2350 के आसपास ये आ सकता है अभी। अगर हम इसके अलावा अगर बात करें एक, एक और मेजर कंपोनेंट, तो उसकी बात अगर हम करें तो उसमें आता है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की बात करें तो वो भी जो है एक मेजर ट्रेंड लाइन को ब्रेकआउट कर चुका है, राइट, यहाँ देख सकते हैं। और स्टिल एक और मेजर ट्रेंड लाइन है जो कि नीचे फॉलो हो रही है, बट अभी उसके पास प्राइस आया नहीं है। एंड अगर हम बात करें हार्मोनिक की तो हार्मोनिक भी हमें ये बता रहा है कि नीचे इसको जो सपोर्ट है वो कहीं ना कहीं हमको, आ, पाँच सौ पैंतालीस, पाँच सौ छियालीस के आसपास हमें मिल, देखने को मिलेगा। तो यानी कि प्राइस अभी यहाँ से और टूट सकता है। BankNifty यू है हम स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की हम बात करें तो राइट। इसके अलावा अगर बात करते हैं एक्सिस बैंक, राइट, तो अगर हम एक्सिस बैंक की बात करें तो वो भी हम देख लेते हैं। तो अगर हम एक्सिस बैंक की अगर बात करें तो यहाँ एक्सिस बैंक एक जो एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा था, वहीं से इसने रेजिस्टेंस को ब्रेक किया तो उसका फेक ब्रेकआउट देके वापस से नीचे आ गया और वहाँ हमारा एक पैटर्न भी कवर हो गया है, राइट, जिसका अगर हम बात करें तो हमारा यहाँ पर पैटर्न भी कन्वर्ट होता है, बैट पैटर्न जो हमारा है हार्मोनिक का वो हमारा कवर हो गया है, यानी कि फाइनल हो गया है। तो वहाँ से भी एक इसमें रिवर्सल देखने को मिला। तो यानी कि कह सकते हैं कि जो प्राइस यहाँ से एक रिवर्सल जोन में, जो अप ट्रेंड में था वो रिवर्सल जोन में आ रहा है और जो डाउन ट्रेंड में है उसका टारगेट अभी आया नहीं है। तो इसलिए अगर देखें तो कहीं ना कहीं सारे स्टॉक्स अल्टीमेटली यही साइन कर रहे हैं कि मार्केट में अभी लॉन्ग जाना तो समझदारी नहीं है, ठीक है। शॉर्ट के लिए नहीं जाएं बट लॉन्ग के लिए जाना भी समझदारी नहीं, क्योंकि मार्केट हो सकता है अभी और यहाँ से टूटे, राइट। इंट्राडे बेसिस पर तो हो सकता है कि अभी किसी भी कारण से सपोर्ट ले सकता है, बट अगर हम शॉर्ट पॉइंट व्यू से, लॉन्ग टर्म पॉइंट व्यू से बात करें तो अभी मार्केट में बाइंग के लिए नहीं है, राइट। तो जैसे कोई कंफर्मेशन मिलता है so I will update you, otherwise अगर ये जो लेवल्स हो मैंने अभी बताए हुए इस वीडियो के अंदर, अगर वो ब्रेक करते हैं तो हम यहाँ पर शॉर्ट के लिए जाएंगे और बड़े बड़े टारगेट हमें मार्केट से मिलने को देखने को मिलेंगे, राइट। सो गाइस ये था आज के लिए। uh, मिलता है अपनी नेक्स्ट वीडियो के अंदर। इस वीडियो के अकॉर्डिंग काम करने की कोशिश करेंगे हम लोग। And thank you so much guys.